राजस्थान के पुरातात्विक स्रोत, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल साइट्स या यूं कहिए कि आर्कियोलॉजिकल एविडेंस कह दो ऑफ राजस्थान, ठीक है। अब देखिए इसमें हम तीन चीज़ें देखेंगे। सबसे पहले पुरातात्विक स्थल, स्रोत व स्थल दोनों ले लेते हैं हम, हाँ ठीक है। अब इसमें देखो हमें तीन बातें देखनी है। सबसे पहले ये समझना है कि पुरातात्विक स्थल आ, कहते किसे हैं और इन स्थलों को एक प्रकार से खोजने का काम कौन करता है, यानी कि स्टडी कौन करता है, ठीक है। एक बात तो हम ये देखेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा इसका परिचय करेंगे। परिचय में दो चीज़ें देखेंगे कि एक तो परिभाषा कि पुरातात्विक स्रोत कहते किसे हैं, स्थल कहते किसे हैं, और दूसरा बिंदु क्या देखेंगे हम, दूसरा देखेंगे कि यह कार्य करता कौन है, तो मेन संस्था कौन सी है, ठीक है, कौन सी संस्था जो इसकी स्टडी करती है। उसके बाद में फिर हम देखेंगे कि इनका वर्गीकरण, पुरातात्विक स्रोतों का वर्गीकरण देखेंगे, और उसके बाद में राजस्थान के पुरातात्विक स्थल और उनकी विशेषताएं, ठीक है, राजस्थान के पुरातात्विक स्थल और उनकी विशेषताएं, स्थल व विशेषताएं, ठीक है। तो तीन बिंदुओं पे हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन कर लेते हैं, फिर क्लासिफिकेशन करेंगे। वर्गीकरण में हम ये देखेंगे कि पाषाणकालीन कौन से हैं, ताम्रकालीन कौन से हैं, कांस्यकालीन कौन से हैं, लोहकालीन कौन से हैं, और आपके लास्ट में थोड़ा सा ये भी देखेंगे कि उसके बाद के कौन से हैं, ठीक है, ऐतिहासिक कालीन कौन से हैं। तो सबसे पहले हम एक एक इंट्रोडक्शन की बात करते हैं, एक परिभाषा की बात करते हैं, ठीक है। परिभाषा में आपको ये समझना है कि पुरातात्विक स्थल कहते किसे, आर्कियोलॉजिकल साइट्स कहते किसे किसे कहते हैं। देखो आ, हम जब हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हिस्ट्री में इतिहास को जानने के स्रोत पढ़ते हैं हम, ठीक है। तो इतिहास के जानने के स्रोत जो है वो दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं पुरातात्विक स्रोत, एक होते हैं आपके लिटरेरी या साहित्यिक स्रोत, आप उसको कह सकते हो। साहित्यिक स्रोत वो होते हैं जो किसी पुस्तक के रूप में लिखे हुए हो या किसी पांडुलिपि के रूप में लिखे हुए हो, मतलब पेन वगैरह से लिखे हुए हो, जिसमें लिपि का उपयोग किया गया हो, स्क्रिप्ट जिसे कह सकते हैं, जिसमें भाषा हो, जिसमें शब्द हो एक टाइप से, उसे हम पुरातात्विक स्रोत ना कह के साहित्यिक स्रोत कहते हैं।
और पुरातात्विक स्रोत उसे कहते हैं जो ज़मीन के ऊपर या ज़मीन के भीतरी भागों में हमें किसी भवन के रूप में या सिक्कों के रूप में या फिर किसी लेख के रूप में, स्क्रिप्ट सॉरी इसको जो हम क्या कहते हैं, स्कल्पचर, मूर्तियों के रूप में या किसी इमारत के रूप में जो प्राप्त होते हैं, मृद भांड के रूप में जैसे वेयर हम बोलते हैं उसके रूप में जो प्राप्त होते हैं, उन्हें हम पुरातात्विक स्रोत कहते हैं। एक, एक मैं आपको उदाहरण देके समझाता हूँ। जैसे <clears throat> हम अगर आपके किसी ज़िले में आप, आप जहाँ कहीं भी रहते हैं, जैसे मान लो बाड़मेर में है, या फिर मान लो आप जयपुर में है, या फिर आप मान लो मध्य प्रदेश में है, आप कहीं पर भी आपके ज़िले के आसपास कहीं जाओगे तो आपको कोई प्राचीन मूर्ति मंदिर मिलेगा। अगर आप प्राचीन मंदिर के पास में जाते हो तो वहाँ पे कई सारी मूर्तियाँ मिलेगी, ठीक है। उन मूर्तियों के ऊपर कुछ लेख हो सकता है, कुछ नीचे लेख भी लिखा हुआ हो, हो सकता है कि उस मूर्तियों के कोई विषय वस्तु रही हो, तो वो पुरातात्विक स्रोत कहलाता है, ठीक है। अगर उस मंदिर से कोई पांडुलिपि मिली है, ठीक है, तो उस पांडुलिपि को हम क्या कहेंगे, साहित्यिक स्रोत कहेंगे। अगर जैसे रामायण महाभारत वगैरह, ये क्या, ये साहित्यिक स्रोत है। लेकिन जैसे अशोक का कोई स्तंभ है तो वो आपके क्या है, पुरातात्विक स्रोत है। तो कहने का मतलब ये होता है कि जो किसी भवन, इमारत, मूर्तियाँ या किसी सिक्कों के अभिलेखों के रूप में जो मिलते हैं उसे हम पुरातत्व स्रोत कहते हैं। और ऐसे स्थान जहाँ पर ये चीज़ें मिलती है उन्हें पुरातात्विक स्थल कहा जाता है। तो स्थल किसे कहते हैं? उन स्थानों को कहा जाता है जहाँ से पुरातात्विक स्रोतों की प्राप्ति होती है। अब बात ये आती है कि जो पुरातात्विक स्रोत हैं इनके ऊपर स्टडी कौन करता है? इनकी स्टडी करता है भारतीय पुरातात्विक विभाग, ठीक है, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग, एएसआई जिसे हम कहते हैं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1861 के अंदर अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। फिर कनिंघम लंबे समय तक रहा, लगभग 1885 तक लगभग लगभग रहा था। फिर यूँ कहिए कि आर्थिक संकट को देखते हुए, जैसे एडवर्ड बक संकट भी बोलते हैं, फिर इस पुरातात्विक विभाग को बंद कर दिया गया। 98 तक ये बंद रहा। फिर जब लॉर्ड कर्जन वायसराय बने तो 1902 में इसको रिस्टोर किया और वापस मार्शल के नेतृत्व में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को काम करना शुरू करता है। और फिर वो आज भी काम कर रहा है। फिर मार्शल आए, फिर उसके बाद में आपके कई सारे और भी आए, दयाराम साहनी, और स्वतंत्रता के समय मार्टिन व्हीलर, फिर आपको पता होगा हमारे बीबी ला, अमलेंदु घोष, बीबी लाल, ऐसे कई सारे लोग पुरातात्विक विभाग के सर्वेक्षण, सर्वेवर कह सकते हो या डायरेक्टर जनरल कह सकते हो के रूप में सेवाएं दी। तो ये सारा काम कौन सी संस्था करती है? एएसआई करता है, ठीक है। तो आपको परिभाषा पता चल गई, संस्था पता चल गई। फिर वर्गीकरण आए उससे पहले मैं आपको ये बातें लिखवा लेता हूँ कि पुरातात्विक इनका परिभाषा लिख लेते हैं।
ठीक है, परिभाषा। अब देखिए इसमें बहुत ज़्यादा आपको ऐसे लोड लेने की आवश्यकता नहीं है, बहुत आसान चीज़ें हैं और इनको समझने में भी बहुत ही यूँ कहिए कि आनंद आएगा आपको। इतिहास इतना जटिल है नहीं जितना बना दिया गया है, तो हम इसको बहुत सरल शब्दों में समझते हैं कि ऐसे स्थान, ऐसे स्थान जहाँ से पुरातात्विक स्रोत प्राप्त हो उन्हें पुरातात्विक स्थल कहा जाता है, पुरातात्विक स्थल कहा जाता है। ठीक है, तो अब देखो आपके मन में ये प्रश्न भी आ सकता है कि चलो ये तो बात समझ में आ गई कि पुरातात्विक स्थल किसे कहते हैं, लेकिन आपके दिमाग में ये बात भी रह सकती है कि पुरातात्विक स्रोत आखिर होते कौन से हैं। तो जितनी भी इमारतें हैं, ठीक है, इमारतें, इसके अलावा कोई मंदिर बना हुआ है या फिर कोई भी संरचना, जितने भी स्ट्रक्चर बने हुए हैं, संरचनाएं, संरचना में जैसे स्तूप हो सकता है, भवन हो सकता है, मंदिर हो सकता है, कोई भी, ठीक है। तो वैसे संरचना सारी इमारतें ही होती है। इसके अलावा अभिलेख हो सकते हैं, ठीक है, मृदभांड हो सकते हैं। मृदभांड मतलब मिट्टी के बर्तन, मृद यानी मिट्टी, भांड यानी बर्तन। तो हम पढ़ते हैं ना कि उत्तरी काले मृदभांड, लाल मृदभांड, तो मिट्टी के बर्तन भी एक प्रकार से आ, क्या होते हैं, पुरातात्विक स्रोत होते हैं। सिक्के हो सकते हैं, मोहरें हो सकती हैं। मोहरों का कोई निश्चित रूप नहीं होता, सिक्कों का एक निश्चित आकार हो सकता है, होता है। सिक्के, मोहरें, मृदभांड, अभिलेख, विभिन्न सारी संरचनाएं, इमारतें, ये सब क्या है, ये सब पुरातात्विक स्रोत है, ठीक है। और ये किसी भी स्थान पे अगर बड़े पैमाने पे मिलते हैं, औजार हो सकते हैं, पत्थरों के औजार, औजार, उपकरण, उपकरणों में बर्तन भी आ सकता है, विभिन्न सारी चीज़ें, और इसकी लिस्ट बहुत लंबी है, मैं केवल एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। तो ऐसे स्थान जहाँ से ये सारी चीज़ें प्राप्त होती है उन्हें हम क्या कहते हैं, पुरातात्विक स्थल कहते हैं, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल साइट्स कहते हैं। अब देखो होता क्या है विद्यार्थियों कि जो ये चीज़ें प्राप्त हुई, पुरातात्विक स्रोत जो प्राप्त हुए, इन स्रोतों की स्टडी की जाती है, अध्ययन किया जाता है, और इनका अध्ययन करने के बाद में हम उस क्षेत्र जहाँ से हमें ये चीज़ें प्राप्त हुई है, जिसे हम आर्कियोलॉजिकल साइट्स बोलते हैं, उस क्षेत्र के बारे में एक स्टडी करते हैं और विभिन्न सारे निष्कर्ष निकालते हैं कि यहाँ के लोग कैसे रहते होंगे, यहाँ के, यहाँ की जीवन शैली कैसी होती होगी, ये लोग किन किन पशुओं से परिचित थे, ये लोग आपके सुबह उठने से लेकर शाम को सोने तक क्या क्या कार्य करते थे, ये खाते क्या थे, पहनते क्या थे, रहते कहाँ थे। इस टाइप से हम उस क्षेत्र के पूरे के पूरे सामाजिक, धार्मिक विभिन्न प्रकार के आयामों का अध्ययन करते हैं और एक निष्कर्ष निकालते हैं। जैसे हम जब कालीबंगा पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि भाई ये कालीबंगा है, ये हड़प्पा सभ्यता का स्थान है और इसके अंदर विभिन्न प्रकार के, इस प्रकार खेती करने के प्रमाण मिले हैं, सरसों की खेती के अवशेष मिले हैं, अग्नि वेदिकाओं के अवशेष मिले हैं। तो हम ये सारे सारी स्टडी करते हैं कि एक ही कब्र में दो शव मिले हैं, इस आधार पर हम कहते हैं कि यहाँ पे सती प्रथा प्रचलन में थी। तो इनके अध्ययन करने के बाद हम विभिन्न निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि वहाँ की जीवन कैसी शैली कैसी थी, इसलिए हम इनको सभ्यता के स्थल भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि संस्कृति और सभ्यता क्या है, मैं आगे थोड़ा सा समझाऊंगा आपको, तो थोड़ी परिभाषा को पूरा कर लेते हैं हम इसको, है ना। कहा जाता है इन स्रोतों का, इन स्रोतों का अध्ययन करने के उपरांत के बाद पुरातत्वविद विद विभिन्न निष्कर्षों पर पहुंचकर पहुंचकर उस सभ्यता की जानकारी देते हैं।
ठीक है, तो बहुत ही आ, आसान बात है ये, बहुत ही सिंपल पॉइंट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पुरातात्विक स्रोत जो होते हैं ये किसी भी सभ्यता की जानकारी के लिए यूँ कहिए कि अहम स्रोत होते हैं, क्योंकि जब लिपि का ज्ञान ही नहीं था, लिखना ही नहीं आता था लोगों को, तो फिर इतिहास को जानने का यही एकमात्र स्रोत होता है। ठीक है, हम जब पाषाण काल पढ़ते हैं, स्टोन एज पढ़ते हैं, तो स्टोन एज के अंदर हम ये देखते हैं कि पत्थरों के उपकरण से हम निष्कर्ष निकालते हैं कि उस समय लोगों की जीवन शैली कैसी रही होगी। ठीक है, बागोर को पढ़ते हैं तो कि पशुपालन, वहाँ पे छोटे-छोटे उपकरण मिले, तब हमने कहा कि ये मेसोलिथिक काल का था, माइक्रोलिथ जो मिले उसके बेस पे हमने कहा कि मध्य पाषाण कालीन स्थल है। ठीक है, तिलवाड़ा जैसे क्षेत्रों में हमें प्राचीन पुरापाषाण काल के भी अवशेष प्राप्त हुए, हालांकि उसमें ज़्यादातर मध्य पाषाण के भी है, तो वो आगे हम देखेंगे यहाँ पे। तो कहने का मतलब ये होता है कि आपके ये जितनी भी बातें हैं, ये सारे सारी चीज़ें जहाँ से ये स्रोत मिलते हैं उसे पुरातात्विक स्थल कहते हैं। ठीक है, अब बात ये आती है कि सभ्यता शब्द कहाँ से आया। सभ्यता और संस्कृति दो शब्द आप डेली पढ़ते हो, सुनते भी हो। सभ्यता का मतलब ये होता है, सभ्यता एक शरीर होता है, संस्कृति एक उसका जीव भाग होता है। यूं कहिए कि संस्कृति जिंदा रहती है, संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी आगे बढ़ती है और सभ्यताएं नष्ट हो जाती है। संस्कृति गतिक होती है, डायनामिक होती है, सभ्यताएं गतिक नहीं होती। जैसे वैदिक सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, ये सब सभ्यताएं नष्ट हो गई, लेकिन उनकी बातों को आज भी हम फॉलो करते हैं। जैसे स्वास्थ्य की पूजा वो भी करते थे, स्वास्थ्य की पूजा आज भी होती है। नाग की पूजा, वृक्षों की पूजा, अग्नि की पूजा वे लोग भी करते थे, हम आज भी करते आ रहे हैं। तो ये संस्कृति है। और जो स्ट्रक्चर था, भवन वगैरह सारे के सारे, वो उनकी सभ्यता थी। तो इस सारी चीज़ों से हमें उन क्षेत्रों की सभ्यता और संस्कृति के बारे में क्या मिलती है, जानकारी प्राप्त होती है। उक्त स्रोतों से स्रोतों से सभ्यता व संस्कृति की जानकारी प्राप्त होती है। हम आराम से कह सकते हैं कि उनका सामाजिक जीवन कैसा था या आर्थिक जीवन कैसा था। तो ये इसका इम्पोर्टेंस है आर्कियोलॉजिकल साइट्स का। ठीक है, तो ये होगी इसकी डेफिनेशन। तो पुरातात्विक स्थल या स्रोत की बात समझ में आ गई हमें। अब हम बात करते हैं कि इनका अध्ययन कौन करता है, इससे संबंधित संस्था कौन सी है, इसका एक सामान्य परिचय मैं दे देता हूँ। ठीक है, एक सेकेंड, हम्म, अध्ययन के स्रोत, अध्ययन की संस्था, कि इनका अध्ययन कौन करता है, ये संस्था हमें थोड़ी देखनी पड़ेगी। ठीक है, अब देखो बहुत ही सिंपल सी बात है, इसमें कुछ विशेष नहीं है कि पुरातत्व का अध्ययन भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा किया जाता है, किया जाता है। ठीक है, तो इस पूरा सिस्टम का अध्ययन कौन करता है? एएसआई करता है। ठीक है, अब अगर अपन एएसआई की बात करें तो इसकी स्थापना बेसिकली 1861 में किसके द्वारा की गई थी? अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा, कनिंघम द्वारा की गई थी, की गई थी। कनिंघम इसके पहले डायरेक्टर जनरल थे, इसके प्रथम डायरेक्टर जनरल थे। इसे प्रथम सर्वेवर भी कहते हैं हम थे। ठीक है, अब क्या हुआ कि जब कनिंघम जो है इनकी जब रिटायर हो गए, सेवानिवृत्त हो गए लगभग अठारह सौ पचासी के आसपास, तो उसके बाद में फिर इसका करने वाला कोई नहीं था, क्योंकि खर्चा कौन दे, ब्रिटिश गवर्नमेंट इसमें खर्चा बहुत आ रहा था। ऐसी स्थिति में फिर खर्चा तो बंद हो गया। जब इसका खर्चा बंद हो गया, पीछे से फंड आना बंद हो गया, तो आप ये समझिए कि अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ अट्ठानवे तक ये बंद ही रहा, मतलब उन्नीस सौ दो तक ही बंद रहा ये। ठीक है, फिर देखो क्या हुआ, अठारह सौ अट्ठासी से 1901 तक एएसआई वित्तीय संकट के कारण, वित्तीय संकट के कारण के कारण बंद रहा। ठीक है, आ, इस संकट को बक संकट कहते हैं, क्योंकि उस समय एडवर्ड बक की रिपोर्ट थी और एडवर्ड बक ने कहा था कि यूँ कहिए कि एएसआई के पास में पैसा नहीं है, उसको क्लोज कर देना चाहिए। तो इसे बक संकट भी कहते हैं। इतिहास के बच्चे याद रखते हैं इस बात को। तो वित्तीय संकट के कारण ये बंद रहा। तत्पश्चात पुनः 1902 में, पुनः 1902 में 1902 में कर्जन ने कर्जन ने एएसआई को जिंदा किया और मार्शल को, जॉन मार्शल को डीजी बनाया, मतलब डायरेक्टर जनरल बनाया। ठीक है, और इसी मार्शल ने आपको पता होगा कि सिंधु घाटी सभ्यता की जब खोज हुई तो उस समय डीजी कौन था? मार्शल था। ठीक है, और ये दो बातें बस, ज़्यादा ध्यान नहीं रखना है, बस दो तीन बिंदु है ध्यान रखने ज़रूरी है, क्योंकि आ, हम आर्कियोलॉजिकल साइट्स पढ़ रहे हैं और हमें अगर ये नहीं पता कि आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को बनाया किसने वगैरह वगैरह, तो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। ठीक है, आज भी ये संस्कृति कल्चर मिनिस्ट्री में भी काम करता है ये। तो देखो आगे में क्या हुआ, तो तत्पश्चात स्वतंत्रता के समय के समय मार्टिन व्हीलर डीजी थे। ठीक है, मार्टिन व्हीलर डीजी थे। बीच में कई सारे आए, दयाराम साहनी इससे पूर्व बने, ठीक है ना, और <clears throat> बहुत सारे सारे नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। फिर अमलानंद घोष बने तिरपन में, और बहुत सारे आगे अपन पढ़ते जाएंगे। तो इस तरह से भारतीय पुरातात्विक संरक्षण विभाग का गठन किया और आज वर्तमान में यही सब कुछ कार्य करता है। ठीक है, हम्म, एएसआई द्वारा किया जाता है। वर्तमान में इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर दिल्ली में है। इसके चौंतीस सर्किल है, कुल चौंतीस सर्किल है, मतलब क्षेत्र है। राजस्थान में, राजस्थान में जयपुर व जोधपुर है। ठीक है, उप सर्किल और भी कई है। ये सारी बातें हम जयपुर व जोधपुर में है, दो सर्किल है। ठीक है, ये, ये बात थोड़ी अतिरिक्त जानकारी है, बाकी एक्स्ट्रा जानकारी है। ठीक है, तो ये तो हो गया आपके कि कौन सी संस्था इसका अध्ययन करती है। तो देखो हमने दो बातें देख ली, परिभाषा देख ली और संस्था देख ली। अब हम बात करेंगे इसके वर्गीकरण की कि कौन-कौन से पुरातात्विक स्थल है वर्तमान में। ठीक है, अब तीसरा बिंदु आता है वर्गीकरण का। हम पुरातात्विक स्थलों को तीन भागों में बांट देते हैं। ठीक है, कितने? तीन भागों में बांटते हैं और कौन-कौन से भाग है मैं वो अभी बताने वाला हूं आपको। देखिए तीन भागों में बांट देता हूं मैं। पहले पाषाणकालीन स्थल, ठीक है, मनुष्य ने सबसे पहले धातु के रूप में ताम्र का उपयोग शुरू किया था। उससे पहले उसको धातु से कोई उसका परिचय नहीं था, तो वो पत्थरों से ही अपना जीवन यापन करता था। पत्थरों के ही औजार थे, शिकार करने से लेके घर के बर्तनों तक पत्थरों की गुफाओं में ही रहते थे। तो सब कुछ पत्थरों पर आधारित जीवन शैली थी, क्योंकि वो घुमंतु जीवन रहते थे, शैली थी, उनका कोई स्थायी आवास तो था नहीं, एक स्थान से दूसरे स्थान भटकते रहते थे। तो ऐसी स्थिति में पूरा सब कुछ जीवन में प्रस्तर ही यूज करते थे, स्टोन यूज करते थे। इसलिए इतिहास का आरंभ चाहे अमेरिका का हो, चाहे इंग्लैंड का हो, चाहे जर्मनी का हो, चाहे भारत का हो, चाहे डेनमार्क का हो, इतिहास का आरंभ हमेशा पत्थरों से हुआ है। स्टोन एज सबसे पहले आती है, फिर आपके मेटल एज आती है, धातु ठीक है, फिर धातुओं का उपयोग शुरू होता है, तो आज भी चल रही है। तो स्टोन एज सबसे पहले आई, तो सबसे पहले मनुष्य ने क्या यूज किया था? पाषाण। भारत में भी पाषाण काल है, ठीक है, जिसे हम स्टोन एज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Stone age. अब इस स्टोन एज के भी तीन भाग हैं। कितने? तीन भाग हैं। पुरा पाषाण, स्टोन एज भी कहते हैं इसको, लिथिक एज भी कहते हैं, ठीक है, <clears throat> पैलियोलिथिक, ऐसे मेसोलिथिक, इस प्रकार से आप इसको ऐसे समझिए कि इसके अंग्रेजी नाम भी याद रखना और थोड़े से इसके हिंदी नाम भी याद रखने आपको। अब देखो पाषाणकालीन जो स्थल है हमारे पास में, अब इसको हम बाद में समझेंगे। तो हम सबसे पहले क्या ले रहे हैं कि इसके वर्गीकरण की बात करें तो उसको अपन ऐसे करते हैं, आ, एक मिनट, इसका नाम अपन थोड़ा सा अलग रखते हैं ताकि आपको समझ में थोड़ा सा जो अच्छे से आएगा। प्राक इतिहास लिख लेते हैं, प्री हिस्ट्री जैसे कहते हैं, प्राक ऐतिहासिक काल। कौन सा काल? प्राक ऐतिहासिक। दूसरा आएगा आपके आद्य ऐतिहासिक, एक ही बात है, आद्य ऐतिहासिक। और तीसरा आएगा आपके ऐतिहासिक काल। हिस्ट्री को हम तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है। अब देखो इसे कहते हैं प्री हिस्ट्री, हिस्ट्री से पहले का काल, प्रोटो हिस्ट्री और हिस्ट्रिक। अब देखिए प्री हिस्ट्री जो है क्या कहते हैं? प्री हिस्ट्री। इसको क्या कहते हैं? प्रोटो हिस्ट्री। और इसको कहते हैं हिस्टोरिक काल। ठीक, तीन नाम आ जाएंगे यहाँ पे, ऐतिहासिक काल। अब तीनों में क्या अंतर है मैं ये भी बताता हूँ आपको, बहुत जल्द आपको सारी चीजें समझ में आने वाली है, ठीक है, बस थोड़ा सा धैर्य रखना। <coughs> आदि ऐतिहासिक और प्राग ऐतिहासिक, ठीक है। हम्म, अब देखिए आप, अब इतिहास का सबसे प्राचीन काल जो है, जो हिस्ट्री से पहले का काल, इसे हम प्राक ऐतिहासिक काल कहते हैं। क्योंकि इस काल के अंदर मनुष्य जो है वो पाषाण का उपयोग करता था, इसलिए इसको क्या कहते हैं? पाषाण काल कहते हैं। क्या कहते हैं? पाषाण काल कहते हैं। तो पाषाण काल वो काल है जिस समय व्यक्ति का जीवन पूर्ण रूप से पत्थरों के आसपास इर्द गिर्द रहता था। इनको न लिपि का ज्ञान था, न लिखना आता था, न ये एक प्रकार से यूं कहिए कि साक्षरता वाली बात ही नहीं थी। तो इनके जीवन का जो अध्ययन है हम पत्थरों की सहायता से करते हैं, ठीक है। इनको लिपि का ज्ञान नहीं था, लिपि और लेखन का ज्ञान नहीं था, ज्ञान नहीं था। ठीक है, और ये जो है आदि ऐतिहासिक, अब आदि ऐतिहासिक काल जो है इस काल में इन्होंने धातु का उपयोग शुरू कर दिया था। ठीक है, किसका? धातु का उपयोग स्टार्ट हो गया था यहाँ पे, हम आगे लेते हैं उसमें। तो आदि ऐतिहासिक काल उसको कहते हैं जब लिपि और लेखन का ज्ञान तो था लेकिन हमें उसको पढ़ना नहीं आया। जैसे हड़प्पा लिपि तो है लेकिन हम आज तक उसको पढ़ नहीं पाए। क्यों नहीं पढ़ पाए? इसके पीछे कई कारण हैं। क्योंकि एक तो हमें बड़े लेख नहीं मिले, द्विभाषी लेख नहीं मिले, तो इतिहासकार पुरातत्वविद अभी भी असमर्थ है हड़प्पा लिपि को पढ़ने में। तो आदि ऐतिहासिक उसे कहते हैं जिसमें लोगों को लिपि व लेखन का ज्ञान था मगर हम पढ़ नहीं पाए, इस कारण हम इसकी जानकारी हेतु पुरातत्व पर निर्भर है, पर निर्भर है। ठीक है, लिपि तो है लेकिन हम पढ़ नहीं पाए, तो हमें फिर भी पुरातत्व पर ही निर्भर रहना पड़ता है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो है वो है हड़प्पा सभ्यता। ठीक है, राजस्थान में कालीबंगा हड़प्पा सभ्यता के जो स्थान है ये है प्रोटो हिस्ट्री, जहां पर लिपि है, बावजूद उसके हमें पुरातात्विक स्रोतों पर निर्भर रहना पड़ता है। और इसका क्या उदाहरण है? इसका है पाषाण काल, स्टोन एज। ठीक है, इसमें फिर आपके क्या क्या आएगा वो भी मैं आगे बताता हूँ। फिर आता है ऐतिहासिक काल, इसमें आपके आ, लिखा भी गया है और उस लिखे हुए को हमने पढ़ भी लिया है। ठीक है, तो ये वर्तमान काल है, आप इसको ऐसे कह सकते हो। ठीक है, इसकी जानकारी <clears throat> इनकी इसकी जानकारी <clears throat> इसकी जानकारी साहित्यिक स्रोतों से से प्राप्त होती है। ठीक है, साथ साथ पुरातात्विक स्रोत भी तात्विक भी। अब इसमें फिर मौर्य काल, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, वैदिक काल नहीं, सॉरी, उसके बाद के गुप्त काल वगैरह सारे इसमें आ जाते हैं, ठीक है। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल अगर हम देखें राजस्थान के अंदर तो हम बैराठ को ले सकते हैं। बैराठ जो है वो ऐतिहासिक काल का है, हमें यहाँ से कई सारी लिपि भी मिली है, सारी चीज़ें मिली, हमने उसको पढ़ा भी है, ठीक है। अशोक के लेख मिले हैं बाबरू वगैरह में, जिसको पढ़ भी लिया गया है, तो वो सारी सारी बातें आ जाती ऐतिहासिक काल के अंदर, क्योंकि बैराठ का जिक्र हमें पतंजलि के महाभाष्य में भी मिलता है। तो साहित्यिक और पुरातात्विक दोनों की जानकारी यहाँ से जुटा सकते हैं। यहाँ हमें पुरातत्व से ही जानकारी जुटानी पड़ती है। लेखन तो हुआ बट हमें उसको पढ़ने में अभी तक सफलता प्राप्त नहीं हुई। और प्राक ऐतिहासिक काल जो है ये ऐसा काल है जिसमें लेखन ही नहीं हुआ, उन लोगों को लिखने का ज्ञान ही नहीं था, इसलिए हमें इसकी जानकारी के लिए पत्थरों पर डिपेंड रहना पड़ता है। और फिर इस प्री हिस्ट्री को कई भागों में बांट देते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें आता है पाषाण काल, ठीक है, पाषाण हमें सॉरी पूरा पाषाण, हम्म क्या आएगा, पूरा पाषाण, एक सेकेंड, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण, ताम्र पाषाण, ठीक है, ये सारी बातें, पुरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण और ताम्र पाषाण। और फिर देखिए अब जो सबसे जो पत्थरों के जो औजार मिले उनमें जो सबसे बढ़िया औजार थे वो थे नवपाषाण के, सबसे घटिया औजार थे पुरापाषाण के, जो लाखों साल पहले चलता था। यहाँ के लोग खेती नहीं करते थे, यहाँ के लोग अग्नि से परिचित नहीं थे, यहाँ के लोग यायावर थे, एक स्थान से दूसरे स्थान भटकते थे, यहाँ कोई स्थायी जीवन नहीं था। यहाँ के जो औजार भी थे ना वो भी एक प्रकार से बड़े भद्दे औजार थे। फिर पूरा पाषाण के बाद नवपाषाण की खोज हुई। यहाँ बहुत ही पॉलिशदार, धारदार, बढ़िया उपकरण थे एकदम से। तो जो सबसे बढ़िया उपकरण थे उसको पुरातत्वविदों ने नवपाषाण क्या नाम दिया, और जो सबसे घटिया उपकरण थे उसको क्या नाम दिया, पुरापाषाण नाम दिया। और जो सबसे बढ़िया उपकरण मिले उनको क्या नाम दिया, नवपाषाण का। आज भी जब भी इतिहासकारों को, पुरातत्वविदों को कोई घटिया सा उपकरण मिलता है तो उसको नाम दे देते हैं कि ये पुरापाषाणकालीन स्थल है। और अगर कोई बढ़िया उपकरण मिल जाता है, एकदम पॉलिशदार, चमकीला, एकदम तेज धार वाला, हल्का, तो हम कहते हैं कि ये नवपाषाणकालीन आर्कियोलॉजिकल साइट्स है। फिर क्या हुआ कि कुछ ऐसे उपकरण मिले जो न इस कैटेगरी के थे न इस कैटेगरी के थे, छोटे उपकरण थे, उन्हें नाम दिया गया माइक्रोलिथ। माइक्रो मतलब लघु उपकरण, उन्हें कहा गया मध्य पाषाण काल। क्या कहा गया? मध्य पाषाण कहा गया। इसलिए कई बार क्या होता है ना, कुछ आर्कियोलॉजिकल साइट्स ऐसी है जहां पर भद्दे भी मिल जाते हैं और बढ़िया भी मिल जाते हैं, तब कहते हैं कि ये पाषाण, ये स्थल जो है इन तीनों कालों में रहा होगा। तो आर्कियोलॉजिकल साइट्स की खास बात क्या होती है कि कोई भी साइट्स, अधिकांश साइट्स ऐसी हैं, अधिकांश स्थल ऐसे हैं जिनका तीनों से संबंध रहता है। जैसे भीमबेटका हम पढ़ते हैं, भीमबेटका में मध्य पाषाण कालीन उपकरण भी मिले हैं, नव में भी मिले हैं। देखो एक सामान्य समझ वाली बात है, कोई स्थान इस काल में था तो इस काल तक रहा ही होगा डेफिनेटली। कोई नई बस्ती अगर यहाँ बसी है तो अलग बात है, बाकी कोई पुरानी बस्ती है तो फिर उसमें सभी प्रकार के उपकरण मिलते हैं। इसलिए परीक्षा में हमेशा क्या होता है, चार पांच स्थान एक साथ देते हैं, फिर पूछते हैं कि इनका संबंध किस काल से रहा होगा। जैसे दे दिया कि भाई लूणी नदी क्षेत्र, तिलवाड़ा, पाली, नागौर के चार स्थान दे दिए, फिर कहते हैं कि ये किस काल के रहे हैं। पुरा पुरा में भी फिर आगे तीन भाग हो जाते हैं, पुरा में तीन भाग हो जाएंगे आपके। अब देखो पुरा में इंग्लिश में मैं कहूँ तो फिर आपके लेटर आ, आ, इसको अपन यहाँ ये आएगा ही नहीं, अगली क्लास में इसको अपन और आगे कर लेंगे। पुरा में फिर क्या होता है कि upper Palaeolithic age, middle Palaeolithic age and later Palaeolithic age, तो तीन टाइप के भाग इसमें हो जाएंगे। इसका कोई भाग नहीं होगा, इसका कोई भाग नहीं होगा। राजस्थान में नव पाषाण काल आया ही नहीं, सीधा मध्य पाषाण के बाद में ताम्र पाषाण काल आया, जहां से हम पढ़ते हैं आपके गणेश्वर की सभ्यता, आहड़ गणेश्वरा, जोधपुरा संस्कृति, है ना, ये सारे के सारे पढ़ते हैं। नव पाषाण का कोई राजस्थान में स्थान नहीं है, जीवन मिला ही नहीं यहाँ पे। मध्य पाषाण में हम नीम्बाहेड़ा पढ़ते हैं, मंडिया पढ़ते हैं, इसके साथ साथ में आपके बागोर पढ़ते हैं, तिलवाड़ा पढ़ते हैं, ये सारे मध्य पाषाण में आते हैं, ठीक है। हालांकि मंडिया वगैरह जो है उसमें पुरा पाषाण के निम्न पाषाण का भाग भी मिला है यहाँ पे, और पुरा पाषाण में आपके कई सारे स्थान आपके राजस्थान में आते हैं, अजमेर में बुड्ढा पुष्कर वगैरह, ये सारे स्थान यहाँ से आते हैं, ठीक है। तो ये है स्थल यहाँ से। और हड़प्पा सभ्यता जो है इसमें कांस्य का उपयोग बहुत बड़े पैमाने पे हुआ था, इसलिए इसको कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कांस्य सभ्यता। इसलिए कई बार ये प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान में कांस्य युगीन सभ्यता का स्थल है, तब कालीबंगा ऑप्शन होता तो बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। क्यों? क्योंकि हड़प्पा सभ्यता में कांसा उपयोग किया गया। और मनुष्य द्वारा सबसे पहले कौन सी धातु यूज की गई थी? तांबा। तांबा, कांसा, कांसा। और यहाँ पे कौन सी वस्तु धातु यूज की गई थी? लोहा, ठीक है। तो बैराठ में लोहे के भी कई सारे उपकरण प्राप्त हुए हैं। तो इस तरह से हम इसका वर्गीकरण करते हैं, ठीक है, प्राक ऐतिहासिक, आदि ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। अब हम जो नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में ये देखने वाले हैं कि आपकी हाँ, ये वर्गीकरण मोटा मोटा तो मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्लास में राजस्थान का वर्गीकरण करेंगे कि राजस्थान के अंदर कौन सा स्थान, फिर इसको थोड़ा सा और खोलेंगे हम आगे, और इसको भी खोलेंगे, इसको भी खोलेंगे। तो नेक्स्ट क्लास में ये सारी चीज़ें करेंगे और उसके बाद हम एक एक क्लास में आठ दस क्लासेस के अंदर ये सारे के सारे स्थानों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों, अच्छे रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए।